नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths by Pardeep Sahu में। मैं PRADEEP SAHU आप सबका स्वागत करता हूं और हम पढ़ रहे थे Simple Interest के बारे में। इससे पहले अगर आपको पीडीएफ चाहिए क्वेश्चंस और सॉल्यूशंस की, और आपको कोई भी क्वेरी हो, कोई भी डिस्कशन करनी हो, कोई भी डाउट हो, वो आपको भेजना हो, तो आप ज्वाइन कर लेना। Telegram ग्रुप है MATHS BY PARDEEP SAHU के नाम से, ठीक है। MATHS BY PARDEEP SAHU के नाम से Telegram ग्रुप है, आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है बच्चे। और यहाँ पर आपके सभी डाउट्स क्लियर करेंगे हम, उसकी मेरी जिम्मेवारी, आप जो भी डाउट भेजोगे उसका सॉल्यूशन आपको मिलेगा भी, ठीक है। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, टाइम ख़राब ना करते हुए आगे चलते हैं। इससे पहले हम कुछ क्वेश्चन कर चुके थे, क्वेश्चन नंबर 15 से आज हम स्टार्ट करेंगे और बहुत बेहतरीन और अच्छा सेशन होने जा रहा है। तो आपको ध्यान सिर्फ इतना रखना है कि जो बच्चा क्लास देखना स्टार्ट करे वो आखिर तक क्लास देखे, ठीक है, अंतिम क्वेश्चन तक क्लास देखे, ताकि आपके डाउट क्लियर हों और आपको नए नए टाइप कैसे आते हैं वो आपको पता चल जाए और आपको करना कैसे उनको वो भी आपको पता चल जाए बच्चे, ठीक है। चलो भाई चलते हैं, प्यारी सी मुस्कान के साथ स्टार्ट करते हैं क्लास। अगर आप सुबह की शुरुआत हंस करके मुस्कुरा करके करते हो तो आपका पूरा दिन बहुत अच्छा जाता है, तो मुस्कुराया करो भाई सुबह उठते ही। और क्लास जो है अब आपकी शाम की जगह रात की इवनिंग की क्लास नहीं होगी भाई, अब आपको सुबह क्लास मिला करेगी। तो सुबह सवेरे आपको जो टाइम सूट करता है वो टाइम आप बता देना, ठीक है। बाकी आज की क्लास तो अपलोड कर रहे हैं हम, बाकी जो भी है आपकी क्लास सुबह जो मिलेगी वो आप करते रहना साथ साथ, ठीक है। किसी धनराशि छः वर्ष में कितनी धनराशि छः वर्ष में चार प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से चार सौ छियानवे हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि जी छः वर्ष में ब्याज कितना हो जाएगा, ठीक है। तो छः वर्ष में ब्याज की बात करें तो छः वर्ष और चार परसेंट की दर से यानी चौबीस परसेंट ब्याज रहा होगा। कितना परसेंट? चौबीस परसेंट, ठीक है। अब चार सौ छियानवे हो रही है तो उसके अंदर वो मूलधन भी होगा और उसका ब्याज भी होगा। तो हम मान लेते हैं कि जी सौ रुपये हमारा मूलधन रहा होगा, तो चौबीस परसेंट अगर हमें ब्याज मिलता है तो चौबीस रुपये ब्याज मिलेगा, यानी हमारा मिश्र धन कितना हो जाएगा, अमाउंट कितना हो जाएगा, एक सौ चौबीस रुपये। लेकिन क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कहता है जी एक सौ चौबीस नहीं है, कितना है, चार सौ छियानवे रुपये मिलता है। तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई, चार सौ छियानवे हो गई। एक की वैल्यू कितनी होगी भाई, एक की वैल्यू चार होगी। आपको चाहिए मूलधन, तो हमने माना था सौ, तो सौ की वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चे, सौ की वैल्यू चार सौ हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, चार सौ हो जाएगी। वही आपको आंसर करना है। तो ये था आपका पहला क्वेश्चन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्या कहता है देखो।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जो आपका होमवर्क था फिफ्टीन, वो हम कर चुके हैं बच्चे। थोड़ा छोटा कर देते हैं भाई, अब दिखाई दे रहा है ना पूरा क्वेश्चन। चलो क्या कहता है, यदि किसी धन पर तीन वर्ष के लिए बारह से एक बटे दो परसेंट की दर से लगा साधारण ब्याज मूलधन से पैंतालीस सौ रुपए कम है, तो मूलधन वह आपको ऐसा ही ज्ञात करना है, चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, गलती मत करना इस क्वेश्चन में, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ा सा आपको समझ करके करना है किस तरह से करोगे। आपको पता है कि जी बारह से ही एक बटे दो परसेंट फ्रैक्शन में कितना होगा, तो फ्रैक्शन में होता है जी एक बटे आठ, ठीक है। ये कह रहा है कि जी तीन वर्ष तक ब्याज लगता है। अब अगर हमारे पास आठ रुपए मूलधन होता तो कितने रुपए ब्याज के मिलते भाई, एक रुपया ब्याज का मिलता। कितने साल में, तो ये तो एक साल की रेट है ना, यानी कितने साल में मिलता, एक साल में। लेकिन कहता है तीन साल के अंदर क्या होगा, तीन साल में आपका ब्याज कितना होगा, तो एक साल में एक रुपया होता है तो तीन साल में कितने रुपए हो जाएगा, तीन रुपए हो जाएगा। तो आठ रुपए आपका मूलधन था तो तीन रुपए ब्याज हो गया। आठ रुपए आपका मूलधन था तो तीन रुपए ब्याज हो गया। इसका मतलब क्या है, अब क्या कहता है, साधारण ब्याज और मूलधन से कितना, पैंतालीस सौ रुपए कम है। तो यहां पर साधारण ब्याज मूलधन से कितना कम है, यहां पर तो पांच कम है, लेकिन क्वेश्चन कहता है पैंतालीस सौ कम है, यानी कितना गुना, नौ सौ गुना। अब आपसे पूछा क्या है, तो मूलधन व ऐसा ही ज्ञात करो, तो मूलधन कितना हो जाएगा अभी, नौ सौ गुना होगा, बहत्तर सौ हो जाएगा। और साधारण ब्याज कितना हो जाएगा, तो ये भी नौ सौ गुना होगा, तो ये कितना हो जाएगा, सत्ताईस सौ हो जाएगा, ठीक है। तो ये थे आपके आंसर। चलें भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्या कहता है देखो, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, सत्रह नंबर क्वेश्चन ये रहा है। यदि किसी धन पर चार वर्ष के लिए लगा साधारण ब्याज मूलधन से बाईस सौ रुपए कम है, क्वेश्चन वैसा ही है, अब की बार फ्रैक्शन आपके पास क्या है, सोलह से ही दो बटे तीन, तो सोलह से ही दो बटे तीन परसेंट फ्रैक्शन में क्या लिखोगे, फ्रैक्शन में आपको लिखनी है, आप लिखोगे एक बटे छः। अगर आपने Percentage की क्लास नहीं देखी है तो बच्चे देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रैक्शन से Percentage में चेंज करना और Percentage से फ्रैक्शन में चेंज करना हमने वहीं सीखा था, तो जिन बच्चों ने देख रखी है वो आराम से आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। करना कुछ नहीं होता, इसको आप क्या करोगे, इसको पचास बटे तीन परसेंट लिखते हो और फ्रैक्शन के अंदर जाना है तो आपको बटे में सौ करना पड़ता है, और फ्रैक्शन से Percentage में आते हो तो गुना में सौ करना पड़ता है, काटोगे दो, तो तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। यानी छह रुपए अगर मूलधन है तो एक रुपया ब्याज मिलेगा एक साल में, ठीक है, लेकिन कितने साल कह रहा है, चार साल कह रहा है, तो छह रुपए अगर मूलधन है तो चार साल में चार रुपए ब्याज मिला होगा। यह है आपका एस आई और ये है आपका प्रिंसिपल, ठीक है। तो डिफरेंस कितने का है, मूलधन कितना ज्यादा है, एस आई कितना कम है, तो दो कम है, लेकिन ये कहता है जी बाईस सौ रुपये कम है, तो दो की वैल्यू बाईस सौ है, तो कितना गुना हो गया अभी, ग्यारह सौ गुना हो गया, ठीक है। तो छः की वैल्यू कितनी हो जाएगी, छियासठ सौ हो जाएगी, चार की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चवालीस सौ हो जाएगी, ठीक है। आपका आंसर आपको मिल जाएगा। चलें भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्या कहता है, बहुत अच्छे अच्छे और बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आज देखने को मिलेंगे आपको। चलो भाई हिंदी वाला नहीं दिख रहा है क्या, इंग्लिश वाला बता देंगे। क्वेश्चन नंबर 18 है, इक्कीस सौ रुपए की धनराशि को दो भागों में उधार इस प्रकार दिया जाता है कि प्रथम भाग पर छह प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से चार वर्ष में अर्जित ब्याज दूसरे भाग पर नौ प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से दो वर्ष में अर्जित ब्याज के बराबर है। यानी आपको यहाँ पर simple interest इक्वल दिया हुआ है। ये कहता है कि जी the fund of इक्कीस सौ were lend in two parts in such a way that interest earn in four year. जो पहले पर आपको क्या किया है कि कोई भी मूलधन है जो P1 है और दूसरा मूलधन है जो P2 है, ठीक है। ये टोटल कितना था, इक्कीस सौ रुपए की धनराशि थी, टोटल इक्कीस सौ थी, उसमें से दो हिस्सों में बांट करके और ब्याज पर दिए गए हैं। पहला किस पर है, तो पहला छह परसेंट की दर पर चार साल के लिए दिया गया है, छह परसेंट की दर पर चार साल के लिए, ठीक है, छह परसेंट चार साल के लिए, तो कितना हुआ भाई, टोटल हो गया चौबीस परसेंट, यानी पी का कितना, ये चौबीस परसेंट आपको ब्याज मिलेगा। और P2 का कितना है, तो फर्स्ट पार्ट है ये equal to the interest occurred in two year at the rate of nine percent, यानी दो साल में नौ परसेंट की दर से, तो कितना हो जाएगा अठारह, यानी P2 का अठारह परसेंट। और ये कहता है जो ब्याज मिलेगा ना वो इक्वल मिलेगा, तो आपको ये मूलधन जो है दोनों इनका बताना है, आपको क्या कहना है, तो द्वितीय भाग की धनराशि क्या है ये आपको बतानी है, तो P2 आपको बताना है, ठीक है। तो ये क्या है, क्या आ रहा है कि जी ब्याज मिलेगा वो इक्वल मिलेगा, तो ब्याज हमने इक्वल कर दिया, परसेंट से परसेंट कटेगा, छह पर काटोगे ये चार हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, यानी P1 upon में P2 क्या होगा, तीन बटे में चार होगा, तो टोटल कितना हो गया भाई, तीन और चार सात हो गया, लेकिन पूरी राशि कितनी दे रखी है, इक्कीस सौ दे रखी है, तो सात की वैल्यू इक्कीस सौ है, एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तीन सौ हो जाएगी, तीन की वैल्यू नौ सौ हो जाएगी। पी टू चाहिए था तो चार की वैल्यू बारह सौ हो जाएगी। आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन आपका बारह सौ आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो चीज़ आपको इक्वल दे रखी है बच्चे, वो चीज़ आप इक्वल कर दो, ठीक है। चीज़ें वही हैं, यहाँ तक तो सेम ही था किसी पी टू अठारह परसेंट, पी वन चौबीस परसेंट। अब आपको ये इन दोनों का ब्याज इक्वल दे रखा है तो ब्याज इक्वल कर देंगे, मूलधन इक्वल दे रखा होता तो मूलधन इक्वल कर देते, मिश्रधन इक्वल दे रखा होता तो मिश्रधन इक्वल कर देते, वो आगे देखेंगे। मूलधन वाले नहीं आते हैं भाई, फ्लो फ्लो में कह दिया जाता है। चलो क्वेश्चन नंबर उन्नीस, देखो कैसे करना है। बावन सौ की धनराशि है दो भागों में इस प्रकार से कि प्रथम भाग तीन प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से आठ वर्ष के लिए, तीन परसेंट की दर से आठ वर्ष के लिए भाई, ठीक है। और द्वितीय भाग पांच प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से तीन वर्ष के लिए, पांच परसेंट और तीन वर्ष के लिए। तो यहां से कितना हुआ भाई? चौबीस परसेंट हो गया, यानी पी वन का कितना परसेंट? चौबीस परसेंट। अब ये यही कह रहा है कि जी अर्जित ब्याज बराबर हो तो पी टू का कितना भाई? पंद्रह परसेंट, और अर्जित ब्याज बराबर है तो दोनों का ब्याज बराबर होगा, परसेंट से परसेंट कटेगा, तीन पर काटोगे आठ और तीन पर काटोगे पांच, यानी पी वन अपॉन में पी टू कितना आया भाई? पांच बटे में आठ आ गया। अब आपको बताना क्या है, तो द्वितीय भाग की धनराशि क्या है ये आपको बतानी है। यहाँ से कितना हुआ टोटल? तेरह हो गया ना, यानी तेरह की वैल्यू आपको दी हुई है कितनी? बावन सौ। टोटल अमाउंट बावन सौ था, तो एक की वैल्यू कितनी होगी? तो तेरह चौके बावन होता है, चार सौ हो जाएगी। तो पाँच की वैल्यू कितनी होगी? दो हज़ार हो जाएगी। आठ की वैल्यू कितनी होगी? तो बत्तीस सौ हो जाएगी। तो आंसर कितना आएगा अभी? द्वितीय भाग पूछा है, यानी पी टू पूछा है आपसे, बत्तीस सौ रुपये हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बहुत बढ़िया, सब अच्छे से कर रहे हो आंसर भाई, बहुत अच्छे, और उम्मीद करता हूँ मैं आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। फिर भी अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे बता सकते हो, और अच्छी लग रही हो क्लास तो आप लाइक ज़रूर करना भाई, ठीक है, ताकि पता चले कितने बच्चों को क्लास अच्छी लगती है। इक्कीस सौ नवासी को तीन भागों में इस प्रकार बांटा गया कि जी इसके ब्याज क्रमशः एक, दो और तीन वर्ष में समान होते हैं, तो प्रत्येक दशा में ब्याज की दर चार परसेंट वार्षिक आपको दी हुई है। अब की बार सिर्फ चेंज इतना है बच्चे कि जी दो वर्ष की जगह तीन वर्ष दिया हुआ है। हमने मान लिया ये पी वन, पी टू और पी थ्री है, तीन हिस्सों में बांटा गया। पहले के लिए क्या है? एक वर्ष है, दूसरे के लिए क्या है? दो वर्ष है, और तीसरे के लिए तीन वर्ष दिए हुए। और ब्याज की दर क्या है? चार परसेंट है हर एक के लिए, तो चार परसेंट, चार परसेंट और चार परसेंट।
और ब्याज क्या बनता है, तो ब्याज ये कह रहा है कि जी चार परसेंट हो और समान होते हैं, तो ब्याज कितना है, बराबर हो रहा है तो बराबर हमने कर दिया, तो चार परसेंट से तो सारा कट ही जाएगा। यहां से क्या आया पी वन, यहां से टू पी टू हो जाएगा और यहां से थ्री पी थ्री हो जाएगा। इसको अब आप दो तरीकों से कर सकते हो। अगर आपको रेशो पता लगाने हो पी वन, पी टू और पी थ्री के, तो आपको पता है पी वन अपॉन में पी टू करोगे यहाँ से तो कितना आएगा, टू अपॉन वन आएगा, और P two upon P three करोगे तो थ्री अपॉन टू आएगा। यानी पी टू की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, थ्री है, यहाँ पर तीन बनाने के लिए ऊपर नीचे दोनों तरफ तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये कितना हो जाएगा, पी वन सिक्स हो जाएगा, पी टू कितना हो जाएगा तो पी टू थ्री हो जाएगा, और पी थ्री कितना हो जाएगा तो ये टू हो जाएगा। लेकिन दूसरा तरीका क्या है, जो आसान तरीका है वो क्या है, आपको कैसे करना है, देखो आप यहीं से पता लगा सकते हो भाई, रेशो यही आएंगे। करना क्या है, आप क्या करो, जो भी नंबर आपको यहां पर दिए हुए हैं, यहां पर वन है, यहां पर टू है, यहां पर थ्री है, तीनों का एलसीएम ले लो। एलसीएम कितना होगा, छह होगा। अब हर नंबर को छह बनाना है हमें, इसको भी छह बनाना है, इसको भी छह बनाना है, इसको भी छह बनाना है, इक्वल करना है ना, तो इक्वल तो अब इन पी वन, पी टू और पी थ्री की वजह से ही होंगे, बाकी तो ये क्या है एक दो तीन, ये तो इक्वल नहीं है, तो इनको इक्वल करना है। तो एक को किससे गुना करूं कि छह हो जाए, तो छह से करनी पड़ेगी। दो को किससे गुना करूं कि छह हो जाए, तो तीन से करनी पड़ेगी, और तीन को किससे गुना करूं कि छह हो जाए, तो दो से करनी पड़ेगी। यानी आपके पास रेशो आ गए, पी वन है छः, पी टू है थ्री और पी थ्री है आपके पास टू। अब आपको क्या कहता है कि जी इक्कीस सौ नवासी रुपए दिए गए थे ब्याज पर, टोटल यहां से कितने दे रहा है अभी ग्यारह, तो ग्यारह की वैल्यू कितनी होगी, छः तीन नौ और दो ग्यारह होगा ना, ग्यारह की वैल्यू कितनी हो जाएगी इक्कीस सौ नवासी हो गई। ठीक है, अब इक्कीस सौ नवासी होगी, ग्यारह की एक की निकालनी है तो ग्यारह एकम ग्यारह होगा और ग्यारह निमे निन्यानवे होगा, फिर बचेगा नौ, ग्यारह निमे निन्यानवे तो एक सौ निन्यानवे हो गया। अब आपको कहा क्या है, लोवेस्ट अमाउंट, तो लोवेस्ट रेशो में कितनी है, दो है, तो आपको बताना है दो की वैल्यू कितनी होगी, तो एक सौ निन्यानवे से गुना करोगे तीन सौ अट्ठानवे आपका आंसर आ जाएगा, और वही आपको आंसर करना है ऑप्शन डी। ठीक है, तो बिल्कुल सिंपल चीज़ है, कोई मुश्किल नहीं है और कोई लेंथी नहीं है भाई। लेंथी हम बनाते हैं खुद क्वेश्चन को, और हम तो यहाँ पर बनाएंगे नहीं, और आप भी बनाना छोड़ दोगे अगर क्लास देख रहे हो तो। ठीक है, ब्राइटनेस कम कर देता हूँ, ब्राइटनेस भी जीरो है तो क्या प्रॉब्लम आ रही है। एक आदमी ने तीन स्कीमों में छह वर्ष, दस वर्ष और बारह वर्ष के लिए क्रमशः दस परसेंट, बारह परसेंट और पंद्रह परसेंट के धन निवेश किया। प्रत्येक स्कीम के अंत में उसको बराबर ब्याज प्राप्त हुआ है। ब्याज अब फिर से बराबर है तो ब्याज बराबर कर देंगे, क्या दिक्कत है।
अब आपको ब्याज बराबर करना है, ठीक है। तो P1 हमने मान लिया पहला था, P2 दूसरा था और P3 तीसरा मूलधन था हमारा। ये क्या कहता है कि जी पहले के लिए छह वर्ष, दूसरे के लिए दस वर्ष और तीसरे के लिए बारह वर्ष, और पहले के लिए दस परसेंट, दूसरे के लिए बारह परसेंट और तीसरे के लिए पंद्रह परसेंट। और ये क्या है, ब्याज जो आया ये बराबर आया, तो जो चीजें कट रही है वो हम काट देंगे। तो यहां से क्या है भाई, बारह कट रहा है, परसेंट तो कट ही जाएगा सबका, ठीक है। अब क्या कट रहा है, बारह कट रहा है यहां से और यहां से, और ये कितना हो जाएगा, तो ये साठ में से बारह कटेगा तो पांच आ जाएगा ना यहाँ पर, ठीक है। और भी कट रहा है तो पांच एकम पांच, पांच दूनी दस और पांच तीन पंद्रह, यानी यहां से क्या आया P one P to और टू पी टू और थ्री पी थ्री, वही आ गया ना। तो रेशो आप निकालोगे, वैसे ही इक्वल करना है, छः एलसीएम लोगे तो यहाँ से ये छः आ जाएगा, ये तीन आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। टोटल कितना हुआ, ग्यारह, ठीक है। तो आपको यही बताना था बच्चे, उसके निवेश का अनुपात ज्ञात करें, आपको रेशो बताना था, आपके पास रेशो आ गए हैं छः रेशो तीन रेशो दो, ठीक है। तो आपको रेशो ऑप्शन में मिलेंगे, वो आपको बता देने हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर बाईस। एक व्यक्ति एक लाख अड़सठ हजार दो सौ की धनराशि का कुछ भाग अपने एक बेटे के बैंक खाते में जमा करता है जिसकी आयु चौदह वर्ष है, जबकि शेष राशि अपने दूसरे बेटे के खाते बैंक खाते में जमा करता है जिसकी आयु बारह वर्ष है। इस प्रकार कि जब वे दोनों अठारह वर्ष के होंगे तो उन्हें बराबर धनराशि प्राप्त होगी। बराबर क्या प्राप्त होगी? धनराशि प्राप्त होगी। यहां पर ब्याज नहीं कहा है, टोटल जो धनराशि होगी वो बराबर प्राप्त होगी। जबकि ब्याज की वार्षिक दर पांच प्रतिशत है, तो आपको ये बताना है कि जी मूलधन क्या रहा होगा, ठीक है। दोनों का मूलधन क्या रहा होगा वो आपको बताना है, मिश्र धन नहीं भाई, मूलधन बताना है, यहाँ पर प्रिंसिपल बताना है आपको, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, तो आप इसको ठीक कर लेना भाई, मूलधन कर लेना, ये क्या होगा, मूलधन होगा।
ठीक है, अब आपको क्या करना है बच्चे, अब आपको अमाउंट इक्वल मिल रहा है, अमाउंट परसेंट कितना है आपके पास, जो रेट है वो कितना है पांच परसेंट यानी एक बटे बीस। अब क्या होगा, हर साल एक रुपया ब्याज मिलता है, यानी बीस रुपए की राशि इक्कीस रुपए हो जाती है। ठीक है, बीस रुपए की राशि कितनी हो जाती है, इक्कीस रुपए हो जाती है। हमने मान लिया पहले के पास पी वन था अमाउंट और दूसरे के पास पी टू अमाउंट था। ठीक है, तो इसके पास आपको ये देखना है कि जी कितने वर्ष का टाइम कौन से के पास है। तो पहला जब चौदह वर्ष का हुआ तब उसके पास उसकी राशि जमा करवाई गई, और अठारह वर्ष का होगा तब निकाल लेगा, यानी उसके पास चार वर्ष है। तो पहले वर्ष क्या होगा, बीस से इक्कीस हो गई, यानी इक्कीस बटे बीस निकालना है। या दूसरे वर्ष उसके पास जितनी अमाउंट होगी वो आ जाएगी। ठीक है, फिर क्या होगा, फिर आपको इक्कीस बटे बीस मिलेगा, फिर आपको अगले साल भी क्या होगा, इक्कीस बटे बीस मिलेगा, और फिर अगले साल क्या होगा, इक्कीस बटे बीस मिलेगा। ये क्वेश्चन सीआई का था भाई, और यहाँ पर गलती से डल गया, तो देख लो एक बार, कोई दिक्कत नहीं है। ये अमाउंट जो होगी यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज लिखा नहीं है इसने, लेकिन ये अमाउंट क्या होगा, चक्रवृद्धि ब्याज कंपाउंड इंटरेस्ट में होगी। ठीक है, ठीक है, चक्रवृद्धि ब्याज होगा क्योंकि इसने कहीं पर Simple Interest भी नहीं लिखा है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, इसके पास चार साल होंगे तो चार साल के बाद में मिश्र धन कितना मिलेगा, तो इतना मिल जाएगा आपको इक्कीस बटे बीस, इक्कीस बटे बीस चार बार करना होगा। और इसके पास क्या है, इसके पास बारह वर्ष का था तब जमा करवाई गई थी अठारह वर्ष तक, यानी इसके पास कितना समय होगा, इक्कीस बटे बीस, इक्कीस बटे बीस, छह साल का इसके पास समय, समय होगा भाई। ठीक है, ठीक है, तो चार बार यही चीजें यहाँ पर आई हैं और चार बार यहाँ पर आई हैं, तो ये कट जाएंगी, बचेगा क्या आपके पास पी वन अपॉन में पी टू क्या आएगा भाई, इक्कीस इक्कीस चार सौ इकतालीस होता है और बीस बीस चार सौ होता है। ठीक है, ये तो था आपका बेसिक से कि आपको करना किस तरह से, लेकिन आपको क्या करना है, आपको ये पता है कि जी P one upon P two निकालना है। ठीक है, और पी वन अगर चौदह वर्ष का था और पी टू आपका क्या था उस समय बारह वर्ष का था, तो पी टू के पास समय ज्यादा रहा होगा ना, छह वर्ष रहा होगा, और पी वन के पास समय क्या रहा होगा, कम रहा होगा। तो अब जिसके पास कम समय है उसको बराबर राशि लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसकी राशि बराबर होनी चाहिए, उसकी राशि क्या होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए ना। तो यानी P1 की राशि आपकी ज्यादा रहेगी और P2 की राशि आपकी कितनी रहेगी, कम रहेगी, ठीक है। P1 की राशि उसके पास आप सोच सकते हो किसी एक को तो चार साल का ब्याज मिलेगा और एक को छह साल का ब्याज मिलेगा, तो राशि दोनों का ब्याज बराबर हो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जिसके पास समय कम है उसको अमाउंट ज्यादा दे दो, ठीक है। राशि तभी बराबर हो पाएंगी कि उसको अमाउंट उसके पास पहले से थोड़ा ज्यादा हो और फिर उसको जो ब्याज मिलेगा तो दोनों का अमाउंट क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो यहां से आपको सिर्फ इतना देखना है कि जी हमारे पास फ्रैक्शन क्या आएगी, इक्कीस बटे बीस आएगी और इसकी पावर हमें क्या कर देनी है, जो इन दोनों की एज का जो डिफरेंस होगा वो कर देंगे। एज का डिफरेंस कितना है, चौदह और बारह दिया हुआ है ना, तो दो वर्ष का एज का डिफरेंस आएगा, उसकी पावर हो जाएगी। तो ये भी कितना आएगा, चार सौ इकतालीस बटे में चार सौ, यानी P1 अगर चार सौ इकतालीस है तो P2 कितना होगा, चार सौ होगा। टोटल कितना हो रहा है, आठ सौ इक्यासी हो रहा है। टोटल कितना हो रहा है, आठ सौ इक्यासी हो रहा है। लेकिन इसने कहा है कि जी सौ एक लाख अड़सठ हजार दो सौ है, तो एक लाख अड़सठ हजार दो सौ यहाँ से आ जाएगा, ठीक है। आठ सौ इक्यासी की वैल्यू एक लाख अड़सठ हजार दो सौ है, तो एक की वैल्यू कितनी होगी, तो दो पर कटेगा और दो जीरो पीछे लगेगी, एक की वैल्यू दो सौ है। अब आपको चाहिए दोनों का अमाउंट, तो ये कितना हो जाएगा, P1 की अमाउंट चार सौ इकतालीस की वैल्यू निकालोगे, चार सौ इकतालीस की वैल्यू कितनी आएगी बच्चे, तो दो से मल्टीप्लाई करोगे आठ सौ बयासी, आठ सौ कितना हुआ बयासी और पीछे लगा दोगे दो जीरो, यानी अट्ठासी हज़ार दो सौ इसकी अमाउंट है। और P2 की अमाउंट कितनी होगी, तो ये अस्सी हज़ार हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, अस्सी हज़ार हो जाएगी। ये था इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है भाई। अच्छा क्वेश्चन था, ध्यान से जिसके समझ में ना आया हो एक बार वीडियो को रिपीट करके दोबारा जरूर देख लेना, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्या कहता है देखो। क्वेश्चन नंबर तेईस, टाइप चेंज हो चुका है। छः से ही एक बटे चार प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से बहत्तर कितने वर्षों में इक्यासी बन जाएगा, ये आपको बताना है, ठीक है। कितने वर्षों में इक्यासी बन जाएगा, यानी बहत्तर रुपए थे आपके पास, वो इक्यासी रुपए बन गए, ब्याज कितना मिला अभी, नौ रुपए मिला, ठीक है। अब आपको टाइम बताना है, तो एक वर्ष यानी छह से ही एक बटे चार परसेंट, फ्रैक्शन एक बटे सोलह। बहत्तर रुपए थे आपके पास, बहत्तर रुपए का एक बटे सोलह ब्याज मिलता है एक साल में, तो काटोगे आप कितने पर कटेगा भाई, कितने पर जाएगा, तीन से ये कट रहा है, चार से कट रहा है, नहीं बहत्तर था ना यहाँ पर, पिचहत्तर क्यों लिया, आठ पर कटेगा, आठ दूनी सोलह, आठ नहीं बहत्तर, नौ बटे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। एक वर्ष में नौ बटे दो ब्याज मिलता है, एक वर्ष में कितना मिल रहा है अभी, नौ बटे दो, तो नौ रुपए कितने वर्ष में मिलेगा, नौ रुपए बनाना है तो नौ रुपए कितने वर्ष में मिलेगा, दो वर्ष में मिलेगा, ठीक है। यही करोगे ना, अगर दो वर्ष में कितना मिलेगा ये निकालना है तो दो से मल्टीप्लाई करोगे, दोनों तरफ नौ रुपए मिलेगा, ठीक है। या फिर ये कर सकते हो नौ बटे दो रुपए मिलता है एक वर्ष में और नौ रुपए कितने में मिलेगा, तो दोनों तरफ नौ से मल्टीप्लाई कर दो, किससे, दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो इधर क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा और दो वर्ष में वो ब्याज मिल जाएगा। नौ का हाफ मिल रहा है ना एक साल में, तो नौ कितने में होगा, दो साल में होगा, ठीक है। चलो बस इतना सा आपको सोचना है और कर देना है क्वेश्चन का आंसर। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर चौबीस। प्रभात ने एक बैंक के कुछ राशि आठ प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर पर उधार और उसी, उसने वही राशि बारह प्रतिशत वार्षिक दर पर आशीष को उधार दे दी। पहले तो इसने आठ परसेंट ली, भाई कुछ चालाक होते हैं यार दोस्त भी आपके ऐसे मिल जाएंगे चालाक, जो किसी से पैसे उठाते हैं और आपको ज़रूरत पड़ी आपको दे दी, लेकिन प्रॉफिट तो सब कमाते हैं ना, बिजनेस बना रखा है तो बिजनेस बना रखा है तो प्रॉफिट तो कमाएंगे। अब अगर प्रॉफिट कमाएंगे तो वो किस तरह से कमाएंगे, वो इस तरह से कमाएंगे कि जी बैंक से लिया आठ परसेंट पर और आगे दे दिया बारह परसेंट पर उधार दे दिया। अब तदनुसार उसे बारह वर्ष बाद उसे कितना नौ सौ साठ रुपये का लाभ होता है। तो वो राशि आपको बतानी है, राशि क्या थी, ठीक है। अब आपको पता है कि जी यहाँ पर कितने परसेंट, आठ परसेंट से उसने लिया है ब्याज पर और बारह परसेंट पर आगे दे दिया है, तो परसेंट में कितने परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, एक साल में चार परसेंट का हो रहा है। तो एक साल में चार परसेंट का प्रॉफिट, तो बारह साल में कितना होगा, तो चार परसेंट गुना में बारह, बारह चौके अड़तालीस परसेंट। परसेंट में जो अड़तालीस परसेंट है वो पैसे में रुपए में कितना है भाई, तो रुपए में दे रखा है, प्रॉफिट हुआ उसको नौ सौ साठ, ठीक है। तो एक परसेंट की वैल्यू भाई, तो एक परसेंट की वैल्यू हो गई बीस, तो सौ परसेंट की वैल्यू सौ परसेंट ही होगा ना अपने आप में राशि, तो, तो दो हज़ार हो जाएगी। यानी प्रिंसिपल का जो अड़तालीस परसेंट था वो नौ सौ साठ रुपये था, अड़तालीस परसेंट बारह साल में प्रॉफिट हो रहा था, तो प्रिंसिपल का अड़तालीस परसेंट यानी अड़तालीस बटे सौ नौ सौ साठ था। तो प्रिंसिपल आपको निकालना था, ये बीस पर कटेगा, प्रिंसिपल कितना हो जाएगा दो हज़ार, वही चीज़ वहां पर लिखी है बच्चे, प्रिंसिपल सौ परसेंट निकालोगे तो भी वो प्रिंसिपल ही आएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्या कहता है देखो।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाना था भाई, होम पर पहुंच गए, हो गया ना ये। चलो क्वेश्चन नंबर 25, यदि कोई धन 5 वर्ष में अपने आप का 3 गुना हो जाता है, 5 वर्ष में क्या हो जाता है, 3 गुना हो जाता है। आपने मान लिया आपके पास 100 रुपए थे, 3 गुना होगा तो कितने हो जाएंगे, 300 हो जाएंगे। कितने वर्ष लगे, 5 वर्ष लगे। तो 5 वर्ष में आपके पास ब्याज कितना आया, 200 रुपए ब्याज आया। तो एक वर्ष में ब्याज कितना आया जी, तो एक वर्ष में 5 से डिवाइड करोगे 40 रुपए ब्याज आया। कितने रुपए ब्याज आया, 40 रुपए। एक वर्ष में 40 रुपए ब्याज मिलता है, आपको रेट ही तो बताना था, तो 40 रुपए ब्याज मिलता है किस पर, 100 रुपए पर। ठीक है, एक वर्ष में मिलता है तो गुना में 100 करके परसेंट निकाल दो, कितना हो जाएगा, 40% है। या फिर आप ये कह सकते थे कि जी 200 रुपए ब्याज के मिले हमें 100 रुपए पर, तो कितना हो गया, 200% हो गया। ठीक है, लेकिन ये कितना 200% कितने वर्ष में मिलता है, 5 वर्ष में, तो एक वर्ष में कितने परसेंट मिलेगा भाई, 40% मिलेगा। ठीक है, कैसे भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आप कर लोगे क्वेश्चन। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्या कहता है देखो, क्वेश्चन नंबर 26, यदि कोई धन 6 वर्ष में अपने आप का 2 गुना हो जाता है तो दर ज्ञात करनी है। 6 वर्ष लगे 2 गुना होने में, यानी 100 से कितना हो गया, 200 हो गया, लेकिन वर्ष कितने लगे भी, 6 वर्ष लगे। ठीक है, तो कितने रुपए ब्याज मिला, 100 रुपए ब्याज मिला। 100 रुपए ब्याज मिला कितने वर्ष में, 6 वर्ष में, तो एक वर्ष का निकालना है तो 100 बटे में 6 यानी 50 बटे 3 एक वर्ष में मिलता है। तो एक वर्ष में 50 बटे 3 रुपए ब्याज मिलता है, या फिर आप 100 बटे 6 ही ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, कटने में आसान होगा। 100 बटे 6 रुपए ब्याज मिलता है एक वर्ष में, कितने रुपए पर, 100 रुपए पर। गुना में 100 करोगे परसेंट आ जाएगा आपके पास, 100 से 100 कटेगा, 100 बटे 6 कितना होता है, 16 सही 2 बटे 3 परसेंट होता है बच्चे। ठीक है, या फिर 1 बटे 6 की फ्रैक्शन आपको Percentage में बदलना है तो 16 से 2 बटे 3 परसेंट होता है, आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है, चलें भी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यदि कोई धन 3 वर्ष में अपने आप का 8 गुना हो जाता है, कितने समय में अपने आप का चौसठ गुना हो जाएगा? तीन वर्ष में कितना हुआ? आठ गुना हुआ, यानी आपके पास एक रुपए है, सौ रुपए है, तो वो कितना, एक से कितना हो गया? आठ हो गया। ठीक है, एक से कितना हो गया? आठ हो गया। कितने वर्ष लगे? तीन वर्ष लगे उसको एक से आठ होने में। तो ब्याज कितना मिला भाई? सात रुपए मिला। ठीक है, अब उसको एक से कितना करना है? चौसठ करना है, यानी ब्याज कितने रुपए होना चाहिए? तिरसठ रुपए होना चाहिए। यहाँ पर सात रुपए ब्याज था बच्चे, कितने साल में? तीन साल में। अब ये कितना है इसका, तो ये कितना है? नौ गुना, सात का नौ गुना है ना, तो टाइम भी कितना लगेगा साधारण ब्याज में? तो नौ गुना ही टाइम लगेगा ना। अगर तिरसठ रुपए ब्याज चाहिए, तीन साल में सात रुपए ब्याज हो रहा है, तो तिरसठ ब्याज होने में कितने वर्ष लगेंगे? तो नौ से गुना करोगे सत्ताईस वर्ष लगेंगे। ठीक है, कितने वर्ष लगेंगे? सत्ताईस वर्ष लगेंगे। दोबारा देखो कैसे, तिरसठ रुपए ब्याज चाहिए, सात रुपए ब्याज मिलता है तीन वर्ष में, तो सात को तिरसठ बनाने के लिए नौ से गुना करना पड़ेगा, तो तीन वर्ष में मिलता है सात रुपए, तो कितने वर्ष में मिलेगा तिरसठ रुपए? तो इसको भी नौ से गुना करना पड़ेगा। अब तिरसठ हो गया ना ये, तो ये कितना हो गया? सत्ताईस वर्ष हो गया। ठीक है, तो आंसर भी क्या हो जाएगा? सत्ताईस वर्ष हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। यदि कोई धन छह वर्ष में अपने आप का दो गुना हो जाता है तो कितने समय में वह अपने आप का दस गुना हो जाएगा, ये बताना है आपको। छह वर्ष में अपने आप का कितना हो गया? दो, यानी एक से दो हो गया, छह वर्ष लगे उसको एक से दो होने में, तो वो एक रुपया ब्याज मिलता है उसको छह वर्ष में। अब क्या करना है, एक से उसको दस करना है, तो ब्याज कितना रुपए होगा अभी? नौ रुपए होगा। ठीक है, एक रुपया ब्याज मिलता है छह वर्ष में, तो नौ रुपए ब्याज, तो इसको भी नौ से गुना कर दो, इसको भी नौ से गुना कर दो, नौ छिके कितना? चौवन, तो चौवन वर्ष लगेंगे दस गुना होने में। ठीक है, चलें भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये लो जी उनतीस नंबर क्वेश्चन। कोई धन दो वर्ष में इक्कीस सौ तथा पांच वर्ष में बाईस सौ पचास रुपए बन जाता है, धन व दर ज्ञात करो। ठीक है, कोई धन दो वर्ष में इक्कीस सौ रुपए बना, पांच वर्ष में कितना बन गया भाई? बाईस सौ पचास। तो कोई धन था वो दो वर्ष लगे उसको कितना होने में? इक्कीस सौ में। ठीक है, और बाईस सौ पचास होने में उसको कितना टाइम लगा? तो यहां से यहां तक उसको टाइम लगता है पांच वर्ष।
तो यहाँ से यहाँ कितना टाइम लगा होगा भाई? तो पाँच वर्ष यहाँ से यहाँ लगता है, दो वर्ष यहाँ से यहाँ लगता है, तो यहाँ से तीन वर्ष लगा होगा। और तीन वर्ष में ब्याज कितना हुआ? तो एक सौ पचास रुपए हो गया। एक सौ पचास रुपए ब्याज है तीन वर्ष में, तो एक वर्ष में कितना होगा? पचास रुपए। अब आपको क्या निकालना है? तो आपको धन व दर ज्ञात करनी है। तो धन निकालने के लिए आपको क्या करना है, दो वर्ष लगे हैं इक्कीस सौ होने में, तो दो वर्ष में ब्याज कितना रहा होगा? पचास रुपए एक वर्ष में, तो दो वर्ष में कितना हो गया? सौ रुपए। तो इसके अंदर सौ रुपए ब्याज भी तो जुड़ा हुआ है ना, तो धन कितना रहा होगा? इससे सौ कम रहा होगा, वो कितना हो जाएगा? दो हजार। अब आपको दर चाहिए तो पचास रुपए ब्याज मिलता है एक वर्ष में, कितने पर? दो हजार पर। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? जीरो से जीरो कटेगा, ये कटेगा चालीस पर, यानी दो से ही एक बटे दो परसेंट, सौ से गुना करके भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ये आपकी रेट आ जाएगी। ठीक है भाई, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्या कहता है देखो। कोई धन पांच वर्ष में दस हजार हो जाता है और सात वर्ष में दस हजार आठ सौ हो जाता है। पांच वर्ष में कितना हुआ भाई? दस हजार हो गया, पांच वर्ष लगे। और सात वर्ष में कितना हो गया? दस हजार आठ सौ हो गया। तो यहां से यहां कितने वर्ष लगे? दो वर्ष लगे भाई, क्योंकि यहां से यहां सात वर्ष लगते हैं और यहां से यहां पांच वर्ष लगते हैं। तो दो वर्ष में कितना हुआ? दस हजार से दस हजार आठ सौ हो गया। आठ सौ रुपये ब्याज बन रहा है ना यहां से यहां, तो आठ सौ रुपये ब्याज मिलता है दो वर्ष में। दो वर्ष में कितना मिल रहा है? आठ सौ रुपये मिल रहा है। एक वर्ष में कितना मिलेगा? चार सौ रुपये मिलेगा। तो पांच वर्ष में कितना मिला होगा? तो दो हजार मिला होगा भाई। ठीक है, तो दस हजार से आपको क्या चाहिए अब? फाइंड रेट। तो रेट से पहले हम मूलधन भी निकाल लेते हैं, कितना हो जाएगा यहां से आपका दस हजार से दो हजार कम आठ हजार हो जाएगा। ठीक है, दस हजार से दो हजार कम आठ हजार हो जाएगा। अब आपको एक वर्ष में ब्याज कितना मिल रहा है भाई? चार सौ रुपये मिल रहा है। अब आपको चार सौ रुपये ब्याज मिलता है किस पर? आठ हजार पर, गुना में सौ कर दो, और चाहे ना भी करो ये तो भी कोई दिक्कत नहीं है। दो जीरो से दो जीरो कटेगा और ये बीस पर कटेगा, तो टोटल कितना हो गया? पाँच परसेंट हो गया। एक बटे बीस किसकी फ्रैक्शन? पाँच परसेंट की फ्रैक्शन। तो पाँच परसेंट आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्या कहता है देखो। एक ऋणदाता ने पाया कि दर में तेरह परसेंट से बारह से एक बटे दो परसेंट तक बदलाव होने से उसकी आय एक सौ चार रुपये घट गई। उसकी मूलधन ज्ञात करना है आपको। मूलधन क्या होगा? उसकी दर कितनी है? साढ़े बारह परसेंट हो गई तेरह परसेंट से, यानी हाफ घट जाती है उसकी दर। तो उसको क्या हुआ? एक सौ चार रुपये का घाटा हो जाता है, कम पैसे मिलते हैं। तो किसकी वजह से? तो तेरह से बारह से ही एक बटे दो ही है, यानी एक बटे दो परसेंट की वजह से। तो प्रिंसिपल का जो एक बटे दो परसेंट रहा होगा बच्चे, वो कितना रहा होगा? वो आपका रहा होगा 104। ठीक है, कितना रहा होगा? 104 रहा होगा। तो प्रिंसिपल का एक परसेंट कितना रहा होगा? तो 208 रुपए रहा होगा। 100% कितना रहा होगा? तो 20,800 रहा होगा। ठीक है, निकाल भी सकते हो यहाँ से। प्रिंसिपल का एक बटे दो परसेंट यानी एक बटे दो गुना में सौ बराबर है 104 के। ये इधर जा करके मल्टीप्लाई होगा 208, ये 100 मल्टीप्लाई होगा तो 208 के पीछे दो जीरो, आंसर हो जाएगा। ठीक है, जब किसी बैंक के ब्याज दर पाँच प्रतिशत से घटकर चार परसेंट हो जाती है तो एक व्यक्ति दो हजार रुपये और जमा करता है ताकि उसको पहले जितना ब्याज प्राप्त होता था वो उतना ही ब्याज अभी भी प्राप्त कर सके। तो आरंभिक जमा धनराशि थी वो कितनी थी, आपको वो बताना। ये क्वेश्चन आपके लिए कमेंट करना है, आपको होमवर्क है आपके लिए, कमेंट करके आप बताना इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बहुत अच्छा और बेहतरीन क्वेश्चन है, तो कल की क्लास में इसको करेंगे हम। आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और जो बच्चा यहाँ पर नया आया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for your love and support. Next class में अच्छे क्वेश्चनों के साथ फिर मिलेंगे। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए। ठीक है, अच्छे क्वेश्चन करेंगे, अच्छे से तैयारी करेंगे तो अच्छी सी नौकरी मिलेगी। ठीक है, चलो भाई आज की क्लास में इतना ही। Thank you, bye bye, take care. अपना और अपनों का ख्याल रखें। Love you all, bye.